नमस्कार दोस्तों, मैं चल में आपका एक बार फिर से स्वागत है और एक नई वीडियो के साथ। तो फिर बिना इंट्रो में टाइम वेस्ट के वीडियो में आगे बढ़ते हैं। Then let's start.
So friends, अगर आप LED bulb को रिपेयर करते हो तो ये डिवाइस आपके रिपेयरिंग लैब में होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि गाइस मल्टीमीटर से हम हर वोल्ट की एलईडी को चेक नहीं कर सकते हैं। ओनली फॉर थ्री वोल्ट की एलईडी को ही हम मल्टीमीटर के थ्रू चेक कर सकते हैं। जैसे इस एमसीपीसीबी में जो एलईडीज है वो थ्री वोल्ट की है और ये मल्टीमीटर इन थ्री वोल्ट की एलईडीज को चेक कर सकते हैं। जैसे कि गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो इस एमसीपीसीबी एलईडीज को हम चेक कर सकते हैं इस मल्टीमीटर के थ्रू। लेकिन गाइस ये जो एमसीपीसीबी है यहाँ पर जो एलईडीज है वो इस मल्टीमीटर के थ्रू हम चेक नहीं कर सकते, या फिर ये एलईडी ग्लो नहीं कर रहा है क्योंकि ये ज़्यादा वोल्ट की एलईडीज है। सो गाइस आज हम एक बहुत ही सस्ता, टिकाऊ और कम कंपोनेंट के साथ एक ऐसा सर्किट बनाएंगे ताकि आप हर वोल्ट की एलईडीज को आप चेक कर सकें, लाइक थ्री volt, six volt, seven volt या फिर नाइन वोल्ट। सो गाइस इस सर्किट को बनाने के लिए हमें चाहिए एक नाइन वोल्ट की बैटरी जो मल्टीमीटर में यूज होता है, जो बहुत ही कम दाम है। और चाहिए दो प्रोब, आप यहाँ पर प्रोब की जगह चिमटा भी यूज़ कर सकते हैं। और चाहिए एक बैटरी क्लिप जो आपको मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाएंगे। और चाहिए एक रेजिस्टेंस। सो गाइस हमें कंपोनेंट में बस इतना ही चाहिए और कुछ भी नहीं चाहिए। तो चलिए इसे कैसे बनाते हैं वो जानते हैं। सो गाइस ये रहा हमारा नाइन वोल्ट की बैटरी और ये दोनों है मल्टीमीटर की प्रोब और ये रहा रेजिस्टेंस। तो चलिए गाइस आप इसकी कनेक्शन को आगे बढ़ाते हैं। गाइस बहुत ही सिंपल कनेक्शन है। हमें नाइन वोल्ट की माइनस यानी ग्राउंड को मल्टीमीटर की माइनस वाला पॉइंट के साथ बिल्कुल शोल्डरिंग या फिर जोड़ देना है कुछ इस तरह से, और बैटरी की पॉजिटिव कनेक्शन को लाके हमें यहाँ पर जोड़ना है कुछ इस तरह से। और फिर रेजिस्टेंस की एक सिरे से एक वायर जाएगी मल्टीमीटर की रेड प्रोब पर, यानी यहाँ पर कुछ इस तरह से। सो गाइस हमारा सारा कनेक्शन अब कंप्लीट हो चुका है और रेजिस्टेंस की वैल्यू क्या होगी मैं ये भी आपको बताऊंगा। चलिए पहले एक बार आपको डेमो दिखा लेते हैं ये कैसे काम करता है। सो गाइस ये रहा नाइन वोल्ट बैटरी और ये रहा मल्टीमीटर की दो प्रोब और जो रेजिस्टेंस है उसको हमने क्लिप के अंदर जोड़ दिया है। अब चलिए इसके थ्रू आपको एलईडीज को चेक करके दिखाते हैं ये कैसे काम करता है। सो यहाँ पर मैं इसको जोड़ दूंगा। सो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हो जिस एलईडीज को चेक करने में मल्टीमीटर भी फेल हो गया था क्योंकि ये ज़्यादा वोल्ट की है। सो इस डिवाइस के थ्रू हम बहुत ही आसानी से एलईडीज को चेक कर पा रहे हैं और ये बहुत ही सेफ एंड सिक्योर है, इसमें एसी का कोई झंझट भी नहीं है। और आप चलिए आपको बताते हैं इसमें हमने कौन सा रेजिस्टेंस यूज़ किया है। सो गाइस हमने यहाँ पे जो रेजिस्टेंस यूज़ किया है वो है 1.5 के। Okay guys, thanks for watching my video. If you like my video then please share it and subscribe my channel. Thank you.